नमस्कार, आप देख रहे हैं DTVbharat, मैं हूं अभिषेक मिश्रा। बिहार के तमाम राजनीतिक दल ऐसा लगता है जैसे मध्यावधि चुनाव की तैयारी में जुटे हुए हैं और ख़ासकर जिस तरह से कल तस्वीर सामने आई है, जिस तरह से ग्रैंड वेलकम जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का हुआ है, उससे ये आसार और मजबूत हो गए हैं कि बिहार चुनाव के मोड में है। इस पूरे मामले पर हम बातचीत करेंगे जन अधिकार पार्टी के फायर ब्रांड नेता और पार्टी के महासचिव प्रवक्ता संजय सिंह पप्पू से। हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि अगर बिहार में राजनीतिक दल, बिहार के राजनीतिक दल वाकई चुनाव की तैयारी में जुटे हुए हैं तो जाप की क्या तैयारी है। वैसे में जब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीमार हैं और न्यायिक हिरासत में हैं, क्या तैयारी है संजय जी?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ तो तैयारी साफ पता चल रहा है कि जो अभी भाजपा और जदयू की डबल इंजन की सरकार चल रही है, इसमें किस तरह दरार पड़ा है तो साफ स्पष्ट है। देख रहे हैं कि नीतीश बाबू अलग दरबार लगा रहे हैं, भाजपा के लोग अलग दरबार लगा रहे हैं। और सबसे मूल बात है कि कल जो स्वागत समारोह में जो भीड़ जुटाई, भीड़ क्या था, वो तो सब ठेकेदार को लाए थे, सब कमाने खजाने वाला मजदूर, ऐसे ऐसे मजदूर का हमने बयान देखा चैनल पर, बच्चा लोग कि उससे पूछा गया तो वो कह रहा है लालू यादव जिंदाबाद। तो इस तरह के लोगों को वो लाए अपने ये में, साथ में कानून का कितना बड़ा उल्लंघन किया उन्होंने, जितना चर्चा करें कम है। चूँकि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद उन सब जितना एरिया में पोस्टर बैनर जो लगा हुआ था जदयू का, आपने देखा वो सब गैर कानूनी लगा हुआ था, किसी ने मास्क नहीं लगा रखा था। दूसरी सबसे बड़ी बात कि बिहार के जितने भी राजधानी के प्रशासन थे, सब उनके लिए एक बुझा रहा था कि राष्ट्रपति महोदय आ रहे हैं, उनके स्वागत के लिए वो खड़े थे। आम आवाम को गाड़ी को रोक करके, रास्ता को ब्लॉक कर करके और उसके गाजे बाजे और उसके भीड़ को पास दिया जा रहा था। तो कानून व्यवस्था की ये जो आपके हैं माननीय मुख्यमंत्री महोदय सुशासन बाबू, जो कहते हैं कि सुशासन का राज है, तो ये तो प्रोत्साहित कर रहे हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय पप्पू यादव जी को आपने देखा को जनता को उस कोरोना काल में किस कदर मदद करने का काम कर रहे थे, तो उन्होंने बोला कि ये कोरोना काल में कानून का उल्लंघन कर रहे हैं। आई क्या कर रहे हैं, ये पूजा कर रहे थे, आई धमकाते हैं लोगों को, धमकी से सरकार चलने वाला। उसमें टोटल भूमिहार जाति के लोग थे, एक भी कोई दूसरा जाति के लोग नहीं था। वो भूमिहारवाद को बढ़ावा देने का काम कर रहे हैं, जो इनके सेहत के लिए अच्छा नहीं है।
नाराज भी हो गए, अनंत सिंह जिंदाबाद के नारा लग गया।
आपने देखा ना साफ किस तरह से मंच पर चढ़ करके, तो उसके समर्थक भी तो थे ना, वो अनंत सिंह के समर्थक नहीं थे। वो साफ जाहिर हो रहा है कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में सरकार से खिन्न लोग थे, अनंत सिंह के आदमी नहीं थे वो।
वो सरकार से खिन्न लोग थे और उनको उस तरह से बेइज्जत करने का मंच पर काम किया।
बीजेपी के दफ्तर पर भी पोस्टर लगा दिया जेडीयू ने, एकदम मेन गेट पर बिल्कुल पोस्टर लगा दिया गया, होर्डिंग लगा दिया गया ललन सिंह का। लगता है कि बीजेपी को ताकत दिखा रही थी जेडीयू?
लगता नहीं है, यही वास्तविकता है। देखिए, सच क्या है कि जो लोग जो अलग अलग दरबार लगा रहे हैं, जनता को फिर एक बार कहीं न कहीं कोशिश झांसा में लेने की कर रहे हैं कि नहीं, मैंने जनता को काम किया, मैं सेवा कर रहा हूँ, मैं आपके दुख के दर्द के साथ हूँ। ये दोनों को ये दर्शाना चाहते हैं, लेकिन वास्तविक ऐसा है नहीं। जनता तो इतना त्राहिमाम है कि मैं क्या बताऊं आपसे, कोरोना काल से लेकर के शिक्षा का आप देख रहे हैं ना क्या स्थिति है, बच्चा लोग का क्या हो गया। अच्छा, सबसे बड़ी मूल चीज़ है कि मंदिर मस्जिद सारे बंद हैं, पूरे देश में देख रहे हैं कोरोना काल में। आई भीड़, ये भीड़, इससे भी कोरोना नहीं फैल रहा है। तो हम लोग अगर कोई प्रदर्शन करते हैं सरकार के खिलाफ में तो तानाशाही रवैया अख्तियार किया जाता है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल है, वाकई इस तरह से जो हुजूम है, आप भीड़ कह रहे हैं, लगता है कि बिहार चुनाव के मोड में है? आपकी पार्टी को भी लगता है बिहार चुनाव के मोड में है? और अगर लगता है तो फिर दोस्त दुश्मन तलाश रहे हैं, गठबंधन की सोच रहे हैं, या फिर 2020 में जिसके साथ गठबंधन था उसी के साथ चुनाव लड़ेंगे? क्या मध्यावधि चुनाव की आहट आपको भी सुनाई दे रही है?
स्पष्ट रूप से इसमें जनता भी समझ रही है और तमाम जो निकम्मी पार्टी है ये तो खास करके बिल्कुल समझ रही है, तब तो घबरा करके दोनों अलग अलग सरकार लगा रही है, जनता को दिखाना चाह रही है कि मैं तुमको सेवा करूंगा, मैंने ऐसे किया वैसे किया। दरअसल जनता सब बात समझ रही है।
तो आप अकेले चलेंगे कि गठबंधन करेंगे?
अभी तो हम अकेले ही चलेंगे। यहाँ तो मैं आपको बता रहा हूँ कि तीसरी शक्ति के रूप में जन अधिकार पार्टी उभर उभरने जा रही है। जो लोकप्रियता पप्पू यादव जी ने हासिल किया है, जेल में जाने के वजह से उनकी लोकप्रियता और बढ़ चुकी है। लोगों ने आंखों से देखा है कि पप्पू जी किस कदर लोगों को मदद किया है, शादी हो, विवाह हो, मरनी हो, हरनी हो, हर वक्त वो खड़े रहते हैं और तत्काल राहत देते हैं।
तो पप्पू यादव जिस तरह से मुसीबत में लोगों के साथ खड़े रहे हैं, कोरोना काल, कोरोना की दूसरी लहर के दौरान, पहली लहर के दौरान और जल जमाव के दौरान, या फिर बिहार पर आई कोई दूसरी आपदा हो, लोगों की मदद करते रहे हैं, उससे पप्पू यादव का कद बिहार की राजनीति में बढ़ा है। जिस तरह से जेल गए हैं उसके बाद उनका राजनीति में कद बढ़ा है। जो संजय सिंह पप्पू हैं उनका ये दावा है, पार्टी के प्रदेश महासचिव हैं, फायर ब्रांड नेता हम इनको कहते हैं, क्योंकि एक चीर परिचित अंदाज में अपने सियासी दुश्मनों पर हमला बोलते हैं। तो इस इंटरव्यू में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।